वन विहार भेजा गया बाघ का शावक। बीते दिवस रेस्क्यू कर पकड़ा था, हालत में सुधार के बाद वन विभाग ने दी अनुमति। मध्य प्रदेश के सिवनी जिला स्थित पेंच नेशनल पार्क के बफर एरिया टुरिया गाँव से रेस्क्यू किए गए बाघ शावक को शनिवार 24 अगस्त को वन विहार भेजा गया है, जहाँ पर उसकी पूरी परवरिश होगी। जानकारी के अनुसार मंगलवार को टुरिया गाँव में बाघ शावक घुस गया था। उसकी कमजोर स्थिति को देखते हुए उसे रेस्क्यू किया गया। उसे ख्वासा के वन्यप्राणी चिकित्सालय में रखा गया था। उसकी सेहत में सुधार होने के बाद रिपोर्ट wildlife पीसीसीएफ को भेजी गई थी। इसके बाद उसे वन विहार भेजने के आदेश दे दिए गए। पेंच के अधिकारियों ने बताया कि बाघ शावक मां से बिछड़ने के बाद संभवतः उसे किसी बाघ ने हमला कर दिया था। घायल होने के कारण वह शिकार नहीं कर पा रहा था। ऐसे में वह गांव की ओर शिकार करने की कोशिश में आ गया। इलाज के बाद वह अब ठीक है। वहीं उसके ब्लड सैंपल की रिपोर्ट में कोई भी बीमारी नहीं होना पाया गया है। pench tiger reserve के डिप्टी डायरेक्टर रजनीश कुमार सिंह ने आज दोपहर बताया कि विगत 20 अगस्त को टुरिया ग्राम में एक रिजॉर्ट से बाघ शावक को रेस्क्यू किया गया था। इस बाघ शावक की आयु लगभग 16 से 18 माह है। रेस्क्यू के उपरांत उसे ख्वासा वन्यप्राणी चिकित्सा सुविधा में रखा गया था। रेस्क्यू के दौरान ही उसके रक्त के नमूने भी लिए गए थे तथा नानाजी देशमुख वेटनरी विश्वविद्यालय जबलपुर से आई रिपोर्ट में उसमें कोई भी बीमारी नहीं पाई पाई गई। चूंकि बाघ शावक को पूर्व में भी उसकी मां के द्वारा दो से तीन अवसरों पर अपने से अलग कर दिया गया था तथा 20 अगस्त को रेस्क्यू के उपरांत बाघ की हालत देखकर वन्यप्राणी चिकित्सक का मानना था कि विगत कुछ दिवसों से उसकी मां ने उसे अपने से अलग कर दिया था। इसी वजह से वह कमजोर था और भोजन की तलाश में ग्रामीण क्षेत्र में आ गया था। बाघ शावक के स्वयं के द्वारा जीवन निर्वाह में सक्षम न होने के कारण उसे मुख्य वन्यप्राणी अभिरक्षक ने जंगल में छोड़ने के स्थान पर वन विहार भेजे जाने का निर्णय लिया और आज 24 अगस्त को उसे वन विहार हेतु रवाना कर दिया गया है।